जोहार, आप देख रहे हैं The Followup. इस वक्त की बड़ी खबर यही है कि भाषा विवाद अब दिल्ली पहुंच चुका है। jharkhand के बोकारो और धनबाद से शुरू हुआ भाषा का ये आंदोलन अब दिल्ली पहुंच चुका है। दिल्ली में आजसू और बीजेपी के विधायकों ने राष्ट्रपति से मुलाकात की है भाषा विवाद को लेकर। क्या कुछ अपडेट है, कौन मुलाकात किया है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि भोजपुरी, मगही और अंगिका को लेकर जिस तरह से jharkhand में आंदोलन चल रहा है उसे बाहरी भाषा बताया जा रहा है और कहा जा रहा है कि कानूनी तौर पर उसे यहाँ पर जो दर्जा देने का काम किया गया है, जेएसएससी का जो सिलेबस है उसकी नियुक्ति में जो स्थानीय भाषा की सूची में भोजपुरी, मगही और अंगिका को शामिल किया गया है, उसके विरोध में लगातार धनबाद और बोकारो में आंदोलन हो रहे थे और राजधानी ranchi तक भी वो आंदोलन पहुंच चुका था। लेकिन अब ranchi से होते हुए यह आंदोलन दिल्ली पहुंच चुका है। दिल्ली में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से आजसू के सांसद और बीजेपी के सांसदों ने मुलाकात की है, आजसू के विधायकों ने मुलाकात की है। मुलाकात करने वाले में गिरिडीह के सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी, गोमिया के विधायक लंबोदर महतो, जमशेदपुर के विधायक शामिल हैं। इसके साथ साथ बागमुंडी पश्चिम बंगाल के सांसद शामिल हैं, जमशेदपुर के भी सांसद बीजेपी के जो विद्युत वरण महतो हैं वह हैं, और इसके अलावे बागमुंडी जो पश्चिमी बंगाल है उसके सांसद यहाँ पर राष्ट्रपति से दिल्ली में मुलाकात किए हैं। एक बार बताइए कि कौन-कौन मुलाकात की हैं और इस मुलाकात के क्या मायने हैं, क्या माना जाए जिस तरह से आजसू के साथ साथ बीजेपी के सांसद भी राष्ट्रपति से मिले हैं और बोले हैं कि भोजपुरी, मगही और अंगिका भाषा को यहाँ की स्थानीय सूची से हटाया जाए, मतलब बीजेपी भी अब इसके खिलाफ हो गई है।
नहीं देखिए, बिल्कुल जो तस्वीरें सामने आई है राष्ट्रपति से मुलाकात के बाद, वो अब यह स्पष्ट है कि आजसू के जो सांसद हैं गिरिडीह से चंद्रप्रकाश चौधरी और उनके जो विधायक हैं लंबोदर महतो गोमिया से, वो पहुंचे थे राष्ट्रपति से मिलने और इस मुलाकात में उनके साथ थे विद्युत वरण महतो, जैसा कि आपने बताया जमशेदपुर से वो सांसद हैं, और एक जो सांसद हैं ज्योतिर्मयी सिंह महतो जो कि बाघमुंडी से हैं, पश्चिम बंगाल में पड़ता है ये लोकसभा क्षेत्र। और ये चारों लोग आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात की और मुलाकात में उन्होंने यह मांग किया है कि ये जो जिलों में जो स्थानीय भाषा जो तय किए गए हैं और ख़ास करके जो भोजपुरी, मगही और अंगिका का जो मुद्दा जो अभी छाया हुआ है jharkhand में, उसको हटाने को लेकर के जो है राष्ट्रपति से उन्होंने अनुरोध किया है और इसको लेकर के एक मांग पत्र भी सौंपा है। तो आपने जैसा कि शुरुआत में कहा भी कि भाषा का जो आंदोलन है वो बोकारो और धनबाद से होते हुए अब दिल्ली तक जा पहुंचा है, जो कि इस तस्वीर से स्पष्ट हो जाता है। इसके साथ ही उन्होंने एक और जो मांग की है कि कुर्मियों को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के लिए जो है लगातार एक लंबे अरसे से यह डिमांड jharkhand के जो कुर्मी नेता हैं वो लोग यह मांग करते आ रहे हैं। और एक दिन पहले ही इस तरीके की खबर हम लोगों ने The Followup के माध्यम से जनता के सामने रखा भी कि राज्यसभा में पेश किया गया है। कई सारी जो एससी कैटेगरी की जो जातियां थी तकरीबन दस के आसपास, उनको एसटी में शामिल करने के लिए राज्यसभा में बिल भी पेश किया गया है। तो उसके बाद जो है कुर्मियों को जो अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के लिए जो मांग पत्र दिया गया है राष्ट्रपति को, हमको लगता है कि उसी के बाद से जो है एक मूव है आजसू पार्टी का और बीजेपी के सांसदों का। लेकिन सबसे बड़ी जो बात है वो भाषा को लेकर के है। भाषा विवाद पर खास करके जो भाजपा के जो यहाँ पे नेता हैं, जो शीर्ष नेता हैं jharkhand में, चाहे वो बाबूलाल मरांडी हों या फिर रघुवर दास हों या फिर दीपक प्रकाश हों, खुल करके अपना एक स्टैंड जो है नहीं रख पा रहे थे। अब जबकि इस तस्वीर में स्पष्ट हो गया है कि बीजेपी के एक सांसद राष्ट्रपति से मिलते हैं और वह यह मांग करते हैं, हाँ पश्चिम बंगाल के भी एक सांसद, दो सांसद, चूँकि जो पुरुलिया का इलाका है बहुत सटा हुआ इलाका है, और आप देखिए इनका जो सरनेम है उस पर भी आप फोकस कीजिए, सभी जो महतो जाति से जो नेता चुन करके आए हैं, चाहे वो सांसद हैं, वो विधायक हों, चाहे वो बीजेपी के भले ही दो लोग हैं, आजसू के एक सांसद हैं और एक विधायक हैं। तो आप इसको समझिए कि जिस तरीके से खास करके इस पूरे आंदोलन को आप देखिए कि जो लोग लीड कर रहे हैं धनबाद और बोकारो में, वो किस जाति विशेष से आ रहे हैं या फिर उनकी क्या मांग है। और अब जबकि एक कयास ये लगाया जा रहा था कि बीजेपी खुल करके क्यों नहीं अपना पक्ष रख रही है, हालांकि आजसू के जो सुप्रीमो हैं सुदेश महतो, वो भाषा को लेकर के बार बार सवाल उठा रहे थे कि ये सरकार का जो है एक तरीके से सरकार के द्वारा प्रायोजित आंदोलन है। अब चूंकि आजसू और बीजेपी ने एक तरीके से इस तस्वीर के जरिए अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है कि जिलों में जो स्थानीय भाषा का जो दर्जा दिया गया था भोजपुरी, मगही और अंगिका को, उसको हटाया जाना चाहिए। और इसी मांग के साथ जो है राष्ट्रपति से ये लोगों ने मुलाकात भी किया है। इसके साथ साथ एक जो सबसे बड़ी जो मांग है वो ओबीसी का जो सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने को लेकर के जो मांग है, ये मांग भी जो है राष्ट्रपति से मिलकर के भाजपा और आजसू के सांसदों ने जो है किया है कि राज्य में ओबीसी की जो संख्या है उसको उसके जनसंख्या के आधार पर आरक्षण दिया जाए और सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिया जाए। आप इस मांग को आप ऐसे भी समझिए कि कितना इम्पोर्टेंट है और ख़ास करके पॉलिटिकल पार्टी किस तरीके से इसको अपने अपने हिसाब से इसको चाहती है कि कैश कराएं। क्योंकि देखिए कि आज जब राहुल गांधी से भी जब हम लोग जो इसके पहले जब लाइव कर रहे थे तो हम लोगों ने बताया भी कि राहुल गांधी से मुलाकात के दौरान भी कांग्रेस के जो विधायक हैं वो एक दबाव अपने शीर्ष नेतृत्व से कर रहे थे कि चूंकि हम लोग ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने की बात चुनावी सभाओं में कर रहे थे और अब जबकि हमारी सरकार है तो सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी को आरक्षण दिया जाए। तो ये आरक्षण वाले मसले पर जब आप देखेंगे कि सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी का आरक्षण के पक्ष में कौन-कौन है, तो सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने के पक्ष में जेएमएम भी है, कांग्रेस भी है, राजद भी है, भाजपा भी है और आजसू भी है। लेकिन देखिए ये चीज़ें हो नहीं पा रही है। अब सरकार को चूँकि सरकार में शामिल है जेएमएम, कांग्रेस और राजद, और लीड कर रहे हैं मुख्यमंत्री hemant soren, तो अब इन लोगों के ऊपर भी एक दबाव बनाने की कोशिश होगी और ये लोग हो सकता है कि आने वाले दिनों में ओबीसी को 27% आरक्षण देने की जो बात है इसको लेकर के शीर्ष नेताओं से मिले, यहाँ पर मुख्यमंत्री से मुलाकात हो। लेकिन सबसे रोचक यही है कि भाषा पे जो अब तक जो विवाद चल रहा था, हालांकि अब धनबाद और बोकारो तक ये सीमित नहीं रहा। जो लोग यह मांग कर रहे थे कि मगही, भोजपुरी और अंगिका को जिलों से जो स्थानीय भाषा का जो दर्जा दिया गया है उसको हटा दिया जाए, इसके समर्थन में अब जो भोजपुरी बोलने वाले लोग हैं, जो मगही बोलने वाले लोग हैं, जो अंगिका बोलने वाले लोग हैं, आप इन्हीं जिलों से देखिए, धनबाद से तस्वीरें सामने निकल करके आ रही है, पलामू से तस्वीर निकल करके सामने आ रही है और ranchi से ऐसी तस्वीरें सामने निकल करके आ रही है जिसमें सैकड़ों की संख्या में लोग बाहर आ रहे हैं और वो यह भोजपुरी, मगही और अंगिका के पक्ष में है। वो लोग इसकी वकालत कर रहे हैं कि जिन जिन जगहों पे
भले ही ये लोग पक्ष में आ रहे हों भोजपुरी, मगही और अंगिका के, लेकिन अब तो इतना साफ हो गया कि कोई पॉलिटिकल पार्टी फिलहाल अभी इनके साथ खड़ी नहीं दिख रही है, क्योंकि ये लोग बीजेपी के आसरे थे और कांग्रेस के आसरे थे कि यह पॉलिटिकल दूसरे स्टेट में माइलेज लेने के लिए यहाँ पर हम लोगों के साथ रहेगी। लेकिन आज जिस तरह से राष्ट्रपति से बीजेपी के दो दो सांसद मुलाकात किए, इससे तो ये साफ हो गया कि बीजेपी भी अब साफ तौर पे जो लिख कर भी भेजा गया है प्रेस के, के लिए आजसू के तरफ से, उसमें साफ लिखा गया है कि भाई ये भोजपुरी, मगही और अंगिका को यहाँ से हटाने की मांग की है राष्ट्रपति।
बिल्कुल इसमें स्पष्ट है, इसमें जो हूबहू अगर बोला जाए तो इसमें स्पष्ट यही लिखा गया है, जो रिलीज भेजा गया है प्रेस को, जो ब्रीफ किया गया है इन लोगों के द्वारा, उसमें यही लिखा गया है।
हमने सभी सोशल साइट्स पर भी चंद्रप्रकाश चौधरी और जो गोमिया के विधायक लंबोदर महतो, उन्होंने लगाया है इस तस्वीर।
नहीं नहीं बिल्कुल लगाया है। और अब तो इसमें अब अब कोई द्वंद्व वाली स्थिति नहीं है कि बीजेपी का क्या स्टैंड है भोजपुरी मगही को लेकर के। हम लोग तीन दिन पहले जब बाबूलाल मरांडी का इंटरव्यू कर रहे थे तो हम लोग बार बार यह पूछने की कोशिश कर रहे थे और कई सारे जो पत्रकार हैं दूसरे वो भी सवाल कर रहे थे कि बीजेपी का स्टैंड क्या है। चूँकि देखिए ये जो पूरा जो सवाल है ना, वो पिछली जो सरकार थी रघुवर दास के नेतृत्व वाली, उसी दौरान मगही और अंगिका और भोजपुरी को यहाँ पे दर्जा भी दिया गया था। तो एक सवाल लोगों के जहन में ये था कि अब जबकि इसको हटाने का मांग हो रहा है, इसके विरोध में लोग सड़कों पे हैं, तो ऐसे में बीजेपी क्या चाहती है, बीजेपी का स्टैंड क्या है। तो jharkhand के जो शीर्ष नेतृत्व है बीजेपी का, वो लोग कुछ भी बोलने से जो है परहेज कर रहे थे, वो चाह रहे होंगे कि इसको खींचा जाए। लेकिन अब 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 इस तस्वीर के बाद jharkhand बीजेपी के लोग क्या बोलते हैं, क्योंकि ये हो सकता है कि आने वाले दिनों में आपको ये बोल दिया जाए कि वो लोग कुछ लोग जा रहे थे उनको हाँ साथ में चले गए। लेकिन ये तस्वीर अपने आप में गवाह है कि बीजेपी भोजपुरी, मगही और अंगिका को जो जिलों में जो स्थानीय दर्जा दिया गया भाषा के रूप में, उसको हटाने के पक्ष में है और यही वजह है कि ये लोग राष्ट्रपति से जाकर के मुलाकात किए हैं।
तो बिल्कुल ये अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि jharkhand के धनबाद और बोकारो से शुरू हुआ आंदोलन वह पहले ranchi पहुंचा और उसके बाद दिल्ली पहुंच गया। खबर सिर्फ यही नहीं है, खबर ये है कि बीजेपी जो अब तक इस मसले पर खुलकर बोलने से बचती रहती थी, उस बीजेपी का चेहरा कहा जा सकता है कि इन तस्वीर के जरिए साफ हो गया, क्योंकि बीजेपी के दो दो सांसद राष्ट्रपति से मुलाकात करते हैं और उस रिलीज में जिन बातों का जिक्र रहता है उसमें एक बात यह भी रहता है कि स्थानीय भाषा की सूची से भोजपुरी, मगही और अंगिका को हटा दिया जाए। मतलब साफ है कि भाषा विवाद को लेकर जो बीजेपी के विधायक jharkhand vidhansabha के बाहर प्रदर्शन कर रहे थे और यहाँ की स्थानीय सूची में शामिल करने की मांग कर रहे थे, वही बीजेपी के सांसद राष्ट्रपति से मिलते हैं और वह आ, कहते हैं कि भाई बीजेपी भोजपुरी, मगही और अंगिका को यहाँ की स्थानीय सूची से हटा दिया जाए। अब देखना होगा कि जी अभी तो जिला स्तरीय नियुक्ति में ही इसे लागू किया गया,
जिलों के जिलों के स्थानीय सूची से। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल उसी को स्पष्ट कर रहे थे कि जिलों के स्थानीय सूची से हटाने की मांग है।
क्योंकि अभी लिस्ट भी जो जारी हुआ है वो जिला स्तर का ही।
हाँ बिल्कुल।
तो जिला स्तर की नियुक्ति के लिए जिस तरह से वहाँ के स्थानीय लोगों की नियुक्ति में स्थानीय भाषा में जो है भोजपुरी, मगही और अंगिका को शामिल किया गया था, उसी को हटाने की मांग को लेकर अभी राष्ट्रपति से मुलाकात हुई है। तो कहा जा सकता है कि जो भाषा का आंदोलन चल रहा था और जिस तरह से अमित महतो जो jharkhand मुक्ति मोर्चा के सिल्ली से विधायक रहे हैं पूर्व में, उन्होंने भी अपनी पार्टी को एक अल्टीमेटम दिया था। बोकारो और धनबाद में जो आंदोलन चल रहा है उन उन आंदोलनकारियों ने भी 25 फरवरी तक का सरकार को एक अल्टीमेटम दिया था कि इससे पहले सरकार कोई फैसला ले। अब हो सकता है कि सरकार को फैसला लेने में आसानी हो, हो सकता है कि सरकार अब इसी आधार पर कि जब राष्ट्रपति से बीजेपी के विधायक मिलकर मांग कर रहे हैं तो यहाँ के स्थानीय सूची से, स्थानीय भाषा की सूची से भोजपुरी, मगही और अंगिका को हटा दे। लेकिन अब देखना होगा कि जो लोग इसके पक्ष में खड़े थे वो किस तरह से आंदोलन कर रहे हैं और जो नेता अभी मिल रहे हैं जाके राष्ट्रपति से और बोल रहे हैं कि भाई भोजपुरी को हटा दीजिए, उसके खिलाफ वो क्या बोलते हैं, क्या करते हैं, आगे क्या कुछ होता है, देखना बड़ा दिलचस्प होगा। शुक्रिया।
The followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.